आआआ, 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 हो, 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 हो. पीडा ही प्यारा सुनिर्गों है सुनेंगे आप। कि जीवरुपी आत्मा कहती है कि का कहीं बत्तिया और कटत नहीं खेरतिया हमरा से भाईले कसूर ना जाने पियाऊ के मतिया के मारा हमरा से भाईले काहे दो आरे कावन भाईल चुकावा हम से आरे कावन भाईल चुकावा हम से आरे कावन भाईल भूले अरे काहे खाती रप्यावा भाईले काहे खाती रप्यावा भाईले कावन भाईल चुकावा हम से कावन भाईल चुकावा हम से कावन भाईल भूले अरे काहे खाती रप्यावा भाईले काहे खाती रप्यावा भाईले खोलरी के भोले अरे काहे खाती रप्यावा भाईले काहे खाती रप्याव अर्णा धकैं अर्णा काहे खाती रप्यावु मोहा नहीं गई ले कौनों चली गई ले छोड़िके मोहा नहीं गई ले कौनों चली गई ले छोड़िके काहे ले ले यही ले नाता अपन घरम जोड़िके अपन घरम जोड़िके जावर जावर काहले पिया जावर जावर काहले पिया कई हम हम कबूल लहे अरे काहे खातिर पियावा भई ले काहे खातिर पियावा भई ले गुलरी के भूल लहे अरे काहे खातिर पियावा भई ले कुलरी के भूल लहे अरे काहे खातिर पियावा ले काहे बिया खातिर अरे काही काहे जा rehe है जावर बुलर भई मकरा भातिर था ओप जमा रषे बादर्व ले 자ावते बाति के जवाब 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 बीले हमके सुतले उरात से सुतले उरात अमरा पुझाते अमरा पुझाते अमरा पुझाते सुतले भुझाते क्यानी के जवाब बल कुझाते कर दो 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 में कर दो कर दो कर दो कर दो निसले उनक्षा जांचका नीचा सांगाई के ना हिता पे दर दी चाई है हसी ये पे धूले ये काई है खातिर पियावा भई काई है खातिर पियावा भई कुलरी के भूले ये काई है खातिर पियावा भई काई है खातिर पियावा भई कावन भाई चुपवा हमसे कावण भाई चुकरा हमसे कावण भाई भू लहे काहे खातिर पियावा मोई दूनरी के भू लहे काहे खातिर पियावा मोई दूनरी के भू लहे काहे खातिर पियाव मोई दूनरी के भू लहे काहे खातिर पियाव महराज दूनरी के भू लहे लाउटे और ठेक उसी के हम नकल मुकुट बना कर अपने सर पे लगा कर रहने रहने लेकिन जो औरिजिनल राज मुकुट था वो बाली के पास रह गए जब भगवान राम जी का राज तिलक होने लगाना हो तब माता के के सोचती है कि आखी राज तिलक होगा कैसे राज तिलक होगा कैसे राज मुकुट तो अयोत्या में है ही राज मुकुट तो अबध में है ही नहीं इस बात को सिर्फ देवी के कई जानती थी देवी के कई के सिवा और कोई नहीं जानती थी तब उन्होंने एक सर्यंत रचाचा कि मुकुट बापस लाने का बस एक ही उपाए है राम को बनवास भेजना होगा इस राज तिलक को रोकना होगा इसलिए देवी के कई महराज सबसे ये दो बरदान मांगी सचे राम जी तो सब कुछ चांदे वो अंतर याँ याँ इसलिए जब राम जी लेकिन इस मर्म को कोई नहीं जानता था सिर्प देवी के कई महराज दसरत जानते थे लेकिन भगवान अंतर यामी हैं वो तो सब कुछ जानते हैं उनसे कोई कुछ च्छिपा सकता है हम आप से च्छिपा सकते हैं आप हम से च्छिपा सकते हैं दुनिया से च्छिपा सकते हैं लेकिन प्रभात्मा से कोई कुछ नहीं च्छिपा सकते हैं सजिदों जब राम जी लौट कर आए इसलिए सीधे माता के कही के परसके उन्हें लोग कलंग की नहीं कहने लगे माता केकई के उपर बहारी कलंग का आया सजिनो जब भगवान माता केकई से कहे कर ये बापस आया कि मां भरत मेरा भाई चिंता ना करो राम कहेगा और भरत मानेगा राम जी लौट रहे हैं राम जी चल रहे हैं भरत जी के पास इधर से भरत जी भी राम जी के चरन पादुका को लेकर अपने माधे पर रखकर भरत जी चले आ रहे हैं भरत जी चले आ रहे हैं और गाते आ रहे हैं भरत जी क्या कि मेरे मन में है राम मेरे मन में है राम, मेरे तन में है राम रूम रूम में बसे हैं मेरे राम है जिनके चरणों में मेरे चरधाम है रूम रूम में बसे हैं मेरे राम है जिनके चरणों में मेरे चरधाम है मेरे मन में है राम, मेरे तन में है राम मेरे मन में है राम, मेरे तन में है राम रूम रूम में बसे हैं मेरे राम है जिनके चरणों में मेरे चरधाम है रूम रूम में बसे मेरे राम है जिनके चरणों में मेरे चारो धाम है भरत की गाति में चले आ रहे हैं मगद उधर से राम जी चले आ रहे हैं दर से भरत जी चले आ रहे हैं दोनों भईया आमने सामने खड़े हो गए जब आमने सामने खड़े हो गए राम जी भरत जी से कहते हैं भरत भरत हाँ भीया कहिए कहा भरत अगर ये राम आज तुम से कुछ मांगे तो तुम दोगे भरत दियान देंगे जो संसार के मालिक है अखिल ब्रमांड के नायक है पार ब्रम्ब है वो जो दुनिया के मालिक है दाता एक राम भी खारी सारी दुनिया है नहीं वो दाता है संसार के मालिक हैं जिनके आगे दुनिया अपनी जोली फैलाती है अपने हाथ को फैलाते हैं आज वह संसार के मालिक भरत जी से कह रहे है कि भरत अगर आज ये राम तुम से कुछ मांगे तो तुम दौगे भरत सजर जिर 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 माता Пिता के आगे परमातमा को भी जुक न पारता है ये मातरी भरीती है मैईया के कारं समस्त संसार के मालिक जगत के जगदाधार मर्यादा पुरसुद्म राम भरत जी से कहते है भरत आज ये राम तुमसे कुछ मांगे तो तुम तो गह मा के लिए मा कितनी महान है मा का अस्थान कितना उचा है यह समझ है यह समझ है आज जो मा नौ महीने तक अपने पेट के अंदर अपने संतान को रखती है उस दोरान कितनी पीडा सहन करती है जो मा अपने खूण को पानी के समान बहा देती है हम और आप जैसे बेटे को संसार में लाने के लिए बेटे की साधी रचाने से पहले घर में बहु को लाने से पहले माता पिता पूरी विवस्था कर लेते हैं कि जब मेरी बहु आए तो मेरी बहु को किसी प्रकार करक्ष्ट नहीं होना चाहिए वह बहु के आने के बाद बेटा जो माने जनम से लेकर पचीस वरस तक ममता लुटाती रही उस पचीस वरस की ममता को बेटा दो दिन के प्यार में भुला देता है दो दिन के प्यार में भुला देता है माता पिता को ठुकरा देता है ठोकर मार देता है कि जब जो भी है वो बस सिर्फ पतनी है पतनी के आगे माता पिता को भोल जब दे जो पतनी कहती है वो वही करते है जितनी डर पतनी का होता है उतना डर अपनी माता पिता का नहीं नहीं बहुत ऐसे बेटे संसार में है सब की बात में नहीं कर रहा हूँ लेकिन सौ में 95% ऐसे ही 5% है कुछ जो अपनी मती और भुद्धी के अनुसार चलते हैं माता पिता के अनुकूल चलते हैं आज हुआ मां की ममता को लेकर राम जी चले कि मां क्या चीज है भगवान भरत जी से कहतें कि भरत आज ये राम तुमसे कुछ मांगे तो तुम दोगे लेकिन भरत भरत भी भगवान के उतने ही प्यारे थे भरत जी कहते हैं भाईया हम भी तो आपके पास कुछ मांगने के ही नीच ले आ रहे थे भरत जी कहते हैं कि भाईया हम भी तो आपके पास कुछ मांगने के ही नीच ले आ रहे थे राम जी कहते हैं काम करो पहले तुम ही मांग लो उसके बाद हम मांगेंगे क्योंकि तुम छोटे हो और बड़ों से मांगने का अधिकार होता है छोटो पहले तुम ही मांगने अब रामजी को भी ये पता नहीं था कि जो मैं मांगने आया हूँ वही ये भी मांगने भारत जी कहते कि भीया अगर आप मुझे देना चाहते हैं तो हम आप से यही मांगते हैं कि आप मुझे मां को कभी मां नहीं कहने के लिए नहीं कहिए भगवान कहते हैं लोगे सब गड़ बड़ हो गया क्या पता था कि जो हम मांगने आ रहा हैं वहीं बरत मांग लेका सचेना आठ घर परिवार से भरा हुआ है लेकि ये घर ये इतनी सुन्दर विवस्था सब के सब सोना लग रहा है किनके बिना एक मां के बिना मां के बिना सब सोना लग रहा है अर बगिया लगई ये आर पच्च पेरया मावा पच्ची स पेरम हुआ लगई ये नहे आर सक्खिया रे रे सक्खिया आर सक्खिया रे साकालो रे बगे चावा अर लागह यूदा सक्खिया अर ये सक्खिया बिना रे सक्खिया रे साकालो रे बगे चावा लगह यूदा सक्खिया रे सक्खिया असो का विरिधिया बिना रे ना हो पगिया लगई ये पांचे पेरया मावा पची सा पेरा महुआ लगई ये पची सा पेरा महुआ लगई ये नहे सक्खिया रे आर वहिनिया न गे सक्खिया रे साकालो रे बगे चावा लगई यूटा सक्खिया असो का विरिधिया बिना रे मुआ पेरा मुआ रे झालो रे कर दो कर दो सक्खिया है सकलों बगेचवा लागा है उदास एक यसो का बेच्छिया भी ना है इतना ही नहीं एक बहन कहती है नई हारा में पांच जेठ्धा भाई बच्चीस कोबहती जावा सोभाई बच्चीस कोबहती जावा सोभाई नहें सजनों आप विचार करें अनुभब करें महसूस करें पहन के लिए अगर मैके में परिवार भरा हो पांच भाई हो पच्चीस भतीजा हो धन दावला टटूट हो लेकिन विचार कीजिए एक बेटी के लिए एक बहन के लिए मैके क्या चीज़ के लिए सोना है भाई भी है भतीजा भी है कोई चीज़ की कमी नहीं है लेकिन किनके बिना मैके सोना लगता है ध्यान देगे मैया हमारी बहना ये आवाज एक बहन की है एक बेटी की है नईहा रामने पांच जेठा भाई या पच्ची सा गोबहती जावा सोभई पच्ची सा कोबहती जावा सोभई नहे भर सक्खिया रे सक्खिया रे सक्कालो रे नईहा रावा लगह युदास सेका पुड़िया मैया भी नहे सक्खिया रे सक्कालो रे नईहा रावा लगह युदास सेका पुड़िया मैया भी नहे लगह युदास सेका पुड़िया मैया रे नईहा रे नईहा रे नईहा रे नईहा रावा सक्पिया रे नाईहा रे नईहा रे नईहा रावा रावा इतना ही नहीं जितने भी इस निर्गुन वजन में सब्द है इस निर्गुन सोहर में जितने भी सब्द है सब का माने एक है आँ ससुरा में पांच्य को भई सूनावा पच्ची सा कोटे उनावा लागई पच्ची सा कोटे वादावा सोभई नहे आपके तरब से 50 रुपे का प्रिमिशावर आया है बहुत बहुत प्रिमिशावर आपके तरब से पर्मात्मा की कृपा बनी रहे आपका साउंड दिन दूनी राक चवुनी उनती करे जै जै पोली प्रेम से मैपती पुगवान की पोल सच्चे दरवार की और इस बात पर आया है अर सक्खीया रे अर सक्कालो रे नई हाजावा अर लागहय उतास सेक अर बुढ़िया मैय बीन है सजनों अर ससुरा में पांच्या को भै सुरावा पच्ची सा को दे उरावा नसो भै है कहा ससुराव में पांच भैसुर है और पच्ची स पच्ची स देवर है फिर भी ससुराव मैय या के लिए बहना के लिए बेटियों के लिए सुन्दर नहीं लगता किन के लिए अर ससुरा में पांच्या को भै सुरावा पच्ची सा गोते उरावा सो भै पच्ची सा गोते उरावा नसो भै है अर सक्खिया रे सा कलो रे ससुराडिया अर लाग है उदास से कहि गोत्पूरु सावा भी दहे सक्खिया रे सा कलो रे ससुराडिया लाग है उदास से कहि इपूरु सावा भी नाये सक्खिया है सक्खिया है सक्खिया रे ससुराडिया लाग है उदास यह कहि इस निर्गुन सोहर की अंतिम निकड़ी है अंतिम लाइन है सुनेंगे आप कई लिए ने सोला भोस्त्रिका रावा बती सा आप भाजान लावा पिन हलों पती सो आप भाजान लावा पिन हलों हे पपुच्या हमारे बाताव प्रेनों जो भी खड़े हैं उसके लिए छेरे रंज करवा दें आपके तरह से भी बहुत बहुत प्रेम निशा बराया है प्रमात्मा की किर्पा बनी रहे जै जै बहुल सची दरवारे की ओरी बायब की भुद्वाने की जै कहना है कई लिए इने सोला होस दिगा रावारे बती सा आप भारा नावा पेनहला बती सा आप भारा नावा पेनहली इने सक्खियारे सा कालोरे अभरा नावा सक्खियारे सा कालोरे स्रिंगा रावा लगह युदास सेगा चुटकिसे नूरावा भीड़े सक्खियारे सा कालोरे सिमा रावा लगह युदास से चुटकिसे नूराव भीड़े सक्खियारे सा कालोरे अभरा नावा युदास से चुटकिसे नूराव भीड़े सक्खियारे सा कालोरे अभरा नावा लगह युदास से चुटकिसे नूराव भीड़े कि जग का जल की कोठरी कितन चुनरी भगवान के और समहरी समहरी के डेगधर की जिनकी सफर जहान के कि समहरी समहरी के डेगधरा जिनकी सफर हा जहान के इस संसार कलंगरुपी काजल के कोठरी भगवा है सरी रुपी चुनरी बिलकुल कोरी भगवा बिलकुल साधा बाने कोरा भगवा इस चुनरी के कलंगरुपी कोठरी में आने पहर के समहर के चने नाता है हमें दाग लग जाई जब दाग लग जाई एक दिन पिया की घरी जवाब दिवी के बार कभी जी निखले बड़े आर चुनरी के दाग देखी और पूछी है सजनमा और चुनरी के दाग देखी और पुछी है सजनमा और जबाब का तु देवो गोरि ससुरा भवनमा जबाब का तु देवो और चुनरी के दाग देखी और चुनरी के दाग देखी और चुनरी के दाग देखी पुची हैं सजन्वा जबाब कातु देवु जबाब कातु देवु गोरी ससुराब भवतमा जबाब कातु देवु कि जबाब कातु देवु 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 जबाब कातु प्रमात्मा के घर से बादा कके आई लू हा संसार में आके भूला गई लू जब पिया के घर जेगू तो सोच जबाब का देगू कहता रहा भूले कई लूग नौरम धारम चोकी आउरी चपबा भूले कई लूग नौरम धारम चोकी आउरी चपबा तोहरा के खाई तोहारे गोरी पपबा तोहारा के खाई तोहारे गोरी पपबा आरे ज़ारे ज़ारे नीरा आरे बाई ज़ारे ज़ारे नीर गीरी ज़ारे लोर गीरी तूनू नय नवा जबाब कातु देवू जबाब कातु देवू गोरी ससुरा भावनमा जबाब कातु देवू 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 महराज दस्षत भी वहां से बाली को मार पिट कर जब भागने लगे तो मुकुट राजा दस्षत जी का वहीं रह गे और बाली उनके मुकुट को लेकर चाए राज मुकुट जो था बाली के ही पास रह गे राजा दस्षत जी लाउटे और ठेक उसी के हम नकल मुकुट बना कर अपने सर पे लगा कर रहने बें लेकिन जो ओरिजिनल राज मुकुट था वो बाली के पास रह गे जब भगवान राम जी का राज तिलक होने लगा ना हो तब माता के कई सोचती है कि आखि राज तिलक होगा कैसे राज तिलक होगा कैसे राज मुकुट तो अयोधिया में है ही नहीं इस बात को सिर्फ देवी के कई जानती थी देवी के कई के सिवा और कोई नहीं जानती थी तब उन्होंने एक सरियंत रचाचा कि मुकुट बापस लाने का बस एक ही उपाए है राम को बनवास भेजना होगा इस राज तिलक को रोकना होगा इसलिए देवी के कई महराज सबसे ये दो बरतान मांगी सचे राम जी तो सब कुछ जानते वो अंतरयामी है इसलिए जब राम जी लेकिन इस मर्म को कोई नहीं जानता था सिर्प देवी के कई महराज दसरत जानते थे लेकिन भगवान अंतरयामी हैं वो तो सब कुछ जानते हैं उनसे कोई कुछ चिपा सकता है कि हम आप से चिपा सकते हैं आप हम से चिपा सकते हैं दुनिया से छिपासकते हैं लेकिन परमात्मा से कोई कुछ नहीं छिपासबूं सजीदू जब राम जी लौट लौट कर आए इसलिए सीदहे माता के कही के पाशज़ते है उन्हें लोग कलंगी नहीं कहने लगे माता के कही की ऊपर भारी कलंग कर आया सजिनो जब भगवान माता के कई से कहे कर ये बापस आए कि माँ भरत मेरा भाई चिंता ना करूँ राम कहेगा और भरत मा देगा राम जी लौट रहे हैं राम जी चल रहे हैं भरत जी के पास इधर से भरत जी भी राम जी के चरन पादुका को लेकर अपने माधे पर रखकर भरत जी चले आ रहे हैं भरत जी चले आ रहे हैं और काते आ रहे हैं भरत जी क्या कि मेरे मन में है राम मेरे तन में है राम मेरे मन में है राम मेरे तन में है राम रूम रूम में बसे हैं मेरे राम है जिनके चरनों में मेरे चारु धाम है रूम रूम में बसे हैं मेरे राम है जिनके चरनों में मेरे चारु धाम है हरी बोल हरी बोल मेरे मन में है राम, मेरे तन में है राम, मेरे मन में है राम, मेरे तन में है राम, मेरे रोम रोम में बसे हैं मेरे राम है जिनके चरनों में मेरे चारो धाम है रोम रोम में बसे हैं मेरे राम है जिनके चरनों में मेरे चारो धाम है रोम रोम में बसे मेरे राम है जिनके चरनों में मेरे चारो धाम है भरत की गाते हुए चले आ रहे हैं मगद उधर से राम जी चले आ रहे हैं उधर से भरत जी चले आ रहे हैं दोनों भाईया आमने सामने खड़े हो गए जब आमने सामने खड़े हो गए राम जी भरत जी से कहते हैं भरत भरत हाँ भरत कहिए कहा भरत अगर ये राम आज तुम से कुछ मांगे तो तुम दोगे भरत ध्यान देंगे जो संसार के मालिक हैं अखिल ब्रमांड के नायक है पार ब्रम्ब है वो जो दुनिया के मालिक हैं दाता एक राम भी खारी सारी दुनिया है नहीं वो दाता है संसार के मालिक हैं जिनके आगे दुनिया अपनी जोली पहलाती है अपने हाँट को पहलाते हैं आज वह संसार के मालिक भरत जी से कह रहे हैं कि भरत अगर आज ये राम तुम से कुछ मांगे तो तुम दोगे भरत ये क्या है ये क्या है ये मात्री प्रेम है ये मात्री भरी भरी है माता पिता के आगे प्रमात्मा को भी जुकना पड़ता है ये मात्री भरी भरी है मैया के कारण समस्त संसार के मालिक जगत के जगदाधार मरियादा पुरसुत्तम राम भरत जी से कहते हैं कि भरत आज ये राम तुम से कुछ मांगे तो तुम दोगे मां के लिए मां कितनी महान है मां का अस्थान कितना उचा है ये समझ है ये समझ है आज जो मां नौ महीने तक अपने पेट के अंदर अपने संतान को रखती है उस दोरान कितनी पीड़ा सहन करती है कितनी कस्त को सहन करती है जो मां अपने घून को पानी के समान वहा देती है हम और आप जैसे बेटे को संसार में लाने के लिए बेटे की साधी रचाने से पहले घर में बहु को लाने से पहले माता पिता पूरी विवस्था कर लेते हैं कि जब मेरी बहु आए तो मेरी बहु को किसी प्रकार का कष्ट नहीं होना चाहिए वह बहु के आने के बाद बेटा जो मा ने जनम से लेकर पच्चीस वरस तक ममता लुटाती रही उस पच्चीस वरस की ममता को बेटा दो दिन के प्यार में भूला देता है दो दिन के प्यार में भूला देता है माता पिता को ठुकरा देता है ठोकर मार देता है कि जब जो भी है वो बस सिर्फ पत्नी है पत्नी के आगे माता पिता को भूल जाए जो पतनी कहती है वो वही करते है जितना डर पतनी का होता है उतना डर अपनी माता पिता का नहीं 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 बहुत ऐसे बेटे संसार में है सब की बात मैं नहीं कर रहा हूं लेकिन सौ में 95% ऐसे ही 5% हैं कुछ जो अपनी मती और भुद्धी के अनुसार चल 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 आज हुआ मां की ममता को लेकर राम जी चले की मां क्या चीज है भगवान भरत जी से कहते हैं कि भरत आज ये राम तुमसे कुछ मांगे तो तुम दोगे लेकिन भरत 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 भी भगवान के उतने ही प्यारे आ थे भरत जी कहते हैं कि भरत भरत जी कहते हैं कि भगवान ही तो आपके पास कुछ मांगने केही ले चल आ रहे थे राम जी कहते थे काम करो पहले तुम ही मांग लो उसके बाद हम मांगेंगे क्योंकि तुम छोटे हो और बड़ों से मांगने का अधिकार होता है छोटे हो पहले तुम ही मांगने दियान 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 अब राम जी को भी ये पता नहीं था कि जो मैं मांगने आया हूँ वही भारत जी कहते कि भाईया अगर आप मुझे देना चाहते हैं तो हम आप से यही मांगते हैं कि आप मुझे मां को कभी मां नहीं कहने के लिए आप मुझे मां को कभी मां कहने के लिए नहीं कहिए भगवान कहते हैं क्या पता था कि जो हम मांगने आ रहा हैं वही बरत मांग ले सचे रहे